आइए हम प्रार्थना करते हैं। हमारे स्वर्गीय पिता प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। पिता, आपका वचन जब हम सीखने के लिए जा रहे हैं प्रभु, आपसे विनती प्रार्थना करते हैं प्रभु समझने के लिए हम एक एक को आप सहायता करें प्रभु। हम धन्यवाद देते हैं सौभाग्य के लिए कि प्रभु आपने इकट्ठा होने का हमें एक एक को मौका दिया। प्रभु नम्रतापूर्वक हम आपके चरणों में आते हैं, अपने वचनों को आप हमें खोल कर दें पिता। सब बातों को हम आपके हाथ में सौंपते हैं, सरादर महिमा केवल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ, प्रभु ने एक बार फिर हमें इकट्ठा होने का मौका दिया। हम लोग यूहन्ना रचित सुसमाचार सीख रहे थे। पिछले साल हमने यूहन्ना रचित सुसमाचार बारहवां अध्याय का उन्नीस तक देखा था। आज हम उसी के कंटिन्यूएशन को देखेंगे, बारह का बीस से हम लोग पढ़ेंगे। उसके लिए यूहन्ना बारह का बीस से लेकर तेईस तक एक बार पढ़ लीजिए। यूहन्ना बारहवां अध्याय उसका बीस से लेकर तेईस तक।
जो लोग उस पर्व में आराधना करने आए आए थे, उनमें से कुछ यूनानी थे। उन्होंने गलील के बैतसैदा के रहने वाले फिलिप्पुस के पास आकर उससे विनती की, श्रीमान, हम यीशु से भेंट करना चाहते हैं। फिलिप्पुस ने आकर अंद्रियास से कहा। तब अंद्रियास और फिलिप्पुस ने जाकर यीशु से कहा। इस पर यीशु ने उनसे कहा, वह समय आ गया है कि मनुष्य के पुत्र की महिमा हो।
हाँ, बस हम यहाँ पर रुक रुक कर हम देखेंगे। तो सबसे पहला, बाकी किसी सुसमाचार में हम इस घटना को नहीं देखते, सिर्फ और सिर्फ यूहन्ना रचित सुसमाचार में आपको ये घटना मिलेगा कि जहाँ पर यूनानी लोग, है ना, यूनानी लोग प्रभु यीशु मसीह के पास आ रहे हैं ताकि उन्हें प्रभु के बारे में जान सकें। और आपको मालूम है ये कोई नई बात नहीं है, यूनानी लोग यरूशलेम में आते, उनका आना जाना नॉर्मल था। वो आराधनालय में आकर संगति करना, मंदिर में जाना, अन्य जाति के जो एरिया में खड़े होकर प्रभु की स्तुति करना। यूनानी लोगों का एक सबसे बड़ा खासियत ये था कि ये सच्चाई को जानने के, ज्ञान पाने के इनका एक लालसा था। आपको मालूम है बाकी सब लोगों में से सबसे अलग लोग होते थे यूनानी लोग। इनका एक, इनके जीवन का लक्ष्य सिर्फ पैसा कमाना नहीं था, इनका लक्ष्य था जितना ज्ञान मिल सकता है ज्ञान लो, जितनी सच्चाई आप जान सकते हो उसको जानने के लिए अपना जीवन खर्च करो। तो ये उस प्रकार के लोग थे जो दुनिया के सारे धर्मों का अध्ययन करना, नई नई बातों को जानना, ये इनका एक शौक था।
तो ये प्रभु यीशु मसीह के पास किस प्रकार आए कि ये फिलिप्पुस के पास आकर बोलते हैं कि हमें किससे मिलना है? हमें प्रभु यीशु से मिलना है। उसके पीछे का कारण क्या था? इससे एक सप्ताह पहले की घटना आपको मालूम होगा कि हमने बीच में सीखा था कि किस प्रकार प्रभु यीशु मसीह ने दूसरी बार मंदिर की सफाई करी। मंदिर की सफाई मतलब मंदिर को लोगों ने फिर से क्या बना दिया था? बाजार व्यापार बना दिया था। प्रभु ने क्या किया? कोड़ा बनाकर वहाँ पे सारे कबूतर बेचने वालों को और बाकी सबको उस जगह से निकाला। ताकि क्यों निकाला? ताकि पर प्रभु यीशु मसीह क्या बोलता है? मेरा पिता का घर क्या कहलाना चाहिए? मेरे पिता का घर प्रार्थना का घर कहलाए। तो उस समय में ये यूनानी लोग वहाँ पर खड़े देख रहे थे कि ये कौन सा व्यक्ति है, ये ऐसा कौन है जिसने पूरे मंदिर का सफाया कर दिया और कोई कुछ कर नहीं पाया, बाकी सबके सब खड़े चुपचाप क्या करते रह गए, देखते रह गए। तो यूनानी लोगों को ये बात जानने का क्या हुआ, जिज्ञासा हुआ, और इन्होंने फिलिप्पुस के पास आकर बोला कि हमें किससे मिलना है? प्रभु यीशु से मिलना है। और इस, इस भाग में हम देखेंगे यूनानी लोगों का प्रभु के पास आना एक और बात का चिन्ह है। कौन से बात का चिन्ह है? कि प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार किस प्रकार पूरे दुनिया भर में जाना है। अगर वचन में हम लोग देखें, है ना, कुछ बातें हम लोग देखेंगे तो सबसे पहला आप देखें प्रभु यीशु मसीह किस प्रकार भविष्यवाणी को पूरा करता है। यशायाह छप्पन का सात हम लोग पढ़ लेंगे। यशायाह छप्पन का सात, आइसाया फिफ्टी सिक्स वर्स सेवन।
उनको मैं अपने पवित्र पर्वत पर ले ज, ले आकर अपने प्रार्थना के भवन में आनंदित करूँगा। उनके होम बलि और मेल बलि मेरी वेदी पर ग्रहण किए जाएँगे, क्योंकि मेरा भवन सब देशों के लोगों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा।
हाँ, आप देखिए यहाँ पर लिखा है मेरा भवन सब देशों के लोगों के लिए कौन सा घर कहलाएगा? प्रार्थना का घर कहलाएगा। आपको मैं इसके साथ एक और पढ़ लेते हैं, यिर्मयाह सात का ग्यारह। यिर्मयाह सात का ग्यारह।
क्या यह भवन जो मेरा कहलाता है तुम्हारी दृष्टि में डाकुओं की गुफा हो गया है? मैंने ये मैंने स्वयं यह देखा है, यहोवा की यह वाणी है।
हाँ, तो आप जब देखेंगे ना प्रभु यीशु मसीह जब मंदिर का सफाया कर रहा है तो प्रभु अपने दिमाग से आकर कोई भी बात नहीं बोल रहा है, बल्कि पुराने नियम में पहले ही भविष्यद्वक्ताओं ने जो बातें बोली उन बातों को याद करते हुए वहाँ पर मंदिर का सफाया करते हुए प्रभु यीशु बोल रहा है कि पिता का घर किसका घर कहलाएगा? प्रार्थना का घर कहलाएगा, है ना? तो आपको मालूम है प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव को आप देखें, परीक्षा की घड़ी में शैतान का जब सामना कर रहा है, वचन के द्वारा सामना कर रहा है, है ना? और कोई भी काम अगर कर रहा है तो किन बातों को याद करते हुए कर रहा है? वचन में क्या लिखा है? प्रभु यीशु मसीह के टाइम में सिर्फ पुराना नियम ही लिखा गया था और पुराना नियम लिखा गया था, लेकिन प्रभु यीशु मसीह पुराने नियम की हर एक बातों को याद करते हुए एक एक कदम बढ़ा रहा है। इससे प्रभु यीशु मसीह के जीवन से हमें क्या सीखने को मिलता है? प्रभु यीशु मसीह कोई उस समय के एक बड़े कॉलेज में नहीं गया। आपको मालूम है उस समय में बाइबल का कॉलेज क्या था? फरीसियों के पास बैठकर, शास्त्रियों के पास बैठकर वचन सीखना। वचन में लिखा है प्रभु यीशु मसीह उन शास्त्रियों के पास तो गया नहीं सीखने के लिए, लेकिन एक आम यहूदी जो एक बड़ई, एक गरीब परिवार से बड़ई है, है ना, लेकिन ये आम व्यक्ति वचन को इतने अच्छे से जानता है कि अपने जीवन के हर एक काम को किससे कर रहा है? वचन को देख देख कर कर रहा है। कुछ भी गलत हो रहा है, क्या वचन में है? वचन का इस्तेमाल कर रहा है। शैतान का सामना करने के लिए भी किसका इस्तेमाल कर रहा है? वचन का, है ना। प्रभु यीशु मसीह के जीवन को आप संतुलन कैसे देख सकते हो? प्रभु का पूरा जीवन एक प्रार्थना का जीवन भी था, वहीं दूसरी ओर कुछ भी करता था तो किस, किसके द्वारा करता था? वचन के द्वारा करता था, है ना। कई बार आपको मालूम है हमारे जीवन में संतुलन नहीं होता, बैलेंस नहीं होता। कई बार हम सिर्फ वचन ही वचन पर ध्यान देते हैं या कई बार हम सिर्फ प्रार्थना प्रार्थना पर ही ध्यान देते हैं। यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह का जीवन हमें एक बैलेंस लाइफ के बारे में बता रहा है, कैसे संतुलन होना। और इसके साथ ही साथ कई बार जब यूनानियों का प्रभु यीशु मसीह के पास आना, ये क्या चीज़ को दिखाता है? हमने प्रार्थना के विषय में भी देखा, अ, मेरा भवन सब देशों के लोगों के लिए क्या कहलाएगा। कई बार आपको में कई लोग बोलते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ना सिर्फ इज़राइल के लिए भेजा गया, सिर्फ यहूदियों का था, वो सबका परमेश्वर नहीं था। लेकिन हम वचन में कितनी जगह में पढ़ते हैं कि वो जगत का उद्धार करता है। इसलिए आपको मालूम है ना, अ, हम यूहन्ना एक का उनतीस में हमने देखा था, क्या चीज़ देखा कि देखो ये परमेश्वर का मेमना है जो, जो क्या लेके जाता है, जो जगत का पाप उठा कर ले जा रहा है। प्रभु ये वचन में ये नहीं लिखा कि प्रभु यीशु मसीह इज़राइल का पाप उठा के लेके आने के लिए आया, क्या लिखा है? जगत का पाप। फिर दूसरी जगह हम देखते हैं यूहन्ना तीन का सोलह में भी हम क्या पढ़ते हैं, परमेश्वर ने जगत से क्या किया, ऐसा प्रेम रखा, है ना। यहां तक कि आपको मालूम है सामरी लोग जो यहूदी नहीं कहलाते थे, जिनसे यहूदी लोग नफरत करते थे, सामरी लोग भी क्या बोलते हैं उसको हम पढ़ लेते हैं। यूहन्ना चार का बयालीस, यूहन्ना चार का बयालीस।
और उस स्त्री से कहा, अब हम तेरे कहने, कहने ही से विश्वास नहीं करते, क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते हैं कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है।
हमने देख लिया, हमने सुन लिया और हम जानते हैं यही सचमुच में कौन है, जगत का उद्धार करता। तो इससे हमें क्या चीज़ समझ में आता है, जब लोग बोलते हैं ना प्रभु यीशु मसीह कोई ईसाई धर्म के लिए है या सिर्फ इजरायलियों के लिए है, सिर्फ यहूदियों के लिए, तो वचन हमें बार-बार क्या प्रमाण देता है, वचन क्या सबूत हमें देता है, प्रभु यीशु मसीह कहाँ का उद्धार करता है, सारे जगत का। परमेश्वर का भवन सारे देशों के लोगों के लिए क्या कहलाना चाहिए, प्रार्थना का घर, है ना। यहाँ पर आगे इसलिए या यूनानियों का आना एक हिंट था किस प्रकार प्रभु यीशु मसीह आगे सेवकाई करने वाला है। और आगे जब हम इसमें देखते हैं, यहाँ पे लिखा है, आ, मैं बीस से पढ़ूंगा, जो लोग उस पर्व में आराधना करने आए थे उनमें से कुछ यूनानी थे। उन्होंने गलील के बेतसैदा के रहने वाले फिलिप्पुस के पास आकर उनसे उससे विनती की, श्रीमान हम यीशु से भेंट करना चाहते हैं, है ना। यहाँ पे लिखा है हम यीशु से भेंट करना चाहते हैं। आपको में यहूदी लोग यीशु से क्या बोल रहे थे, हम चिन्ह देखना चाहते हैं। लेकिन यूनानी लोग क्या बोल रहे हैं, हमें चिन्ह नहीं देखना, हमें किससे मिलना है, हमें यीशु से मिलना है, है ना। आज दुनिया में अलग-अलग प्रकार के लोग हैं। कुछ लोग किसके पीछे जाते हैं, चिन्ह और चमत्कार के पीछे जाते हैं। उन्हें इससे मतलब नहीं है कि क्या वो सच्चाई है या नहीं। यहाँ पर यूनानी लोग क्या बोलते हैं, हमें चिन्ह और चमत्कार के पीछे हम नहीं जा रहे, हमें किसे देखना है, हमें यीशु से मिलना है। और आगे आपको में यहाँ पे लिखा है, फिलिप्पुस ने आकर अंद्रियास से कहा, और अंद्रियास ने अंद्रियास और फिलिप्पुस ने जाकर यीशु से कहा। आपको में अंद्रियास के बारे में हमने देखा, अंद्रियास एक ऐसा व्यक्ति था ना कि जो भी इसके पास आता है वो हर किसी को किसके पास लेकर जाता था, प्रभु यीशु मसीह के पास लेकर। आपको में पूरे यूहन्ना में आप देखेंगे अंद्रियास जैसा स्वभाव सबसे अलग है। जब इसने प्रभु को जाना, अपने भाई को किसके पास लेकर गया, यीशु के पास लेकर गया, है ना। जब छोटे बच्चों को, उसमें जब पांच हजार की भीड़ थी तो एक बच्चे के पास जो पांच रोटी दो मछली थी, है ना, उस बच्चे को किसके पास लेकर गया, यीशु मसीह के पास। अंद्रियास का एक स्वभाव था, जो भी मिलता था सबको किसके पास लेके जाता था। आज एक सवाल आता है, मैं जिनसे भी मिलता हूँ, क्या मैं उन्हें यीशु के पास लेकर जाता हूँ या मैं उन्हें यीशु से दूर कर देता हूँ? क्या मेरा जीवन, क्या मेरा चाल चलन लोगों को प्रभु के करीब लाता है या लोगों को प्रभु से दूर कर देता है, है ना? और यहाँ पर आप देखेंगे जब अंद्रियास और फिलिपुस यीशु मसीह के पास आकर बोलते हैं कि कुछ यूनानी लोग हैं प्रभु जो आपसे क्या करना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं। हमें नहीं मालूम आगे की घटना में क्या प्रभु यीशु मसीह ने इन यूनानियों से बात की या नहीं की, लेकिन प्रभु यीशु जो जवाब देता है उस बात पर हमें बहुत ध्यान देना है। वो क्या है, यहाँ पर हम पढ़ते हैं, इस पर यीशु ने उनसे कहा, वो समय आ गया है कि मनुष्य के पुत्र की क्या हो, महिमा हो, है ना। यहाँ पर एक सबसे बड़ा बात आप देखेंगे, मनुष्य के पुत्र की महिमा हो की जो बात प्रभु यीशु मसीह बोल रहा है, बारह से आगे हम हर जगह में पढ़ने वाले हैं मनुष्य के पुत्र की महिमा, परमेश्वर की महिमा। तो मनुष्य का पुत्र जो शब्द है, हमने सीखा भी था, दानियेल की पुस्तक सातवां अध्याय में हम पढ़ते हैं कि सबसे पहले मनुष्य का पुत्र आया, जो शब्द आया, मनुष्य का पुत्र किसके लिए इस्तेमाल किया गया? मसीहा के लिए, कि इज़राइलियों के लिए मसीहा आएगा जो जिसका राज्य अनंत काल तक होगा। तो जब प्रभु यीशु मसीह बोल रहा है कि समय आ गया कि मनुष्य के पुत्र की महिमा हो, तो लोगों के दिमाग में क्या चलने लगा कि अभी प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर अपना क्या स्थापित करेगा? राज्य स्थापित करेगा। ऐसे कर कर उनके दिमाग में चलने लगा। अगर दानियल सातवां अध्याय में देखते हैं कि अलग-अलग राज्यों के बारे में, अशूरी, बेबीलोन, मादी, फारसी, इन बहुत सारे ये राज्यों के बारे में बताया गया जिनको हमने पढ़ा था दानियल की पुस्तक में, अलग-अलग जानवरों के रूप में दिखाया गया। याद है? अलग-अलग जानवरों के रूप में। तो क्यों जानवरों का इस्तेमाल किया गया? ये इतने, इनका स्वभाव ऐसा था। लेकिन जो मनुष्य का पुत्र, जो मसीहा है, उसको मनुष्य का सा रूप का दिखाया गया कि यही है जो सच में अच्छे से राज्य करेगा। तो इज़राइली लोग जब यीशु मसीह को देख रहे थे तो बहुत सारे लोग ये सोच रहे थे कि प्रभु अगर ये मसीहा है तो ये अब हमें क्या करेगा? हमें रोमी गुलामी से आज़ाद करेगा और अपना क्या करेगा? राज्य स्थापित करेगा। आपको मालूम है यहूदी लोगों ने बहुत गुलामी में जा जाकर, बहुत दुख और समस्याओं का सामना कर कर उनके दिमाग में एक बात बैठ गया था कि भाई हम अपनी ताकत से कभी भी आ, हम क्या नहीं कर सकते, कुछ आज़ाद नहीं हो सकते, हम अपनी ताकत से राज्य स्थापित नहीं कर सकते। अगर होना है तो किसने हस्तक्षेप करना है? परमेश्वर ने कुछ ना कुछ करना। तो उनके दिमाग में ये चल रहा है। तो उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि यीशु मसीह जो मसीहा है, मनुष्य का पुत्र, ये आकर क्रूस पर मरने के द्वारा महिमा करेगा। उनकी नज़र में महिमा कैसे होगी कि जब वो अपना मसीहा जब राज्य स्थापित करेगा। तो आप समझना, जब प्रभु बोलता था ना, लोग क्या समझते थे और प्रभु क्या कहना चाह रहा था। कितनी बार ऐसा होता है, हम वचन सुनते हैं तो कई बार वचन का हम कुछ और ही क्या निकाल लेते हैं, मतलब निकाल कर बैठ जाते हैं, है ना। तो इसलिए यहाँ पर हमने उस बात को बहुत अच्छे से समझना है। तो यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह यहाँ पर आ, बोलता क्या है, ये मनुष्य के पुत्र का महिमा कैसे होगा, उसको हम 24 से पढ़ेंगे, 24 से लेकर हम 26 तक पढ़ेंगे। यूहन्ना 12 का 24 से लेकर 26 तक।
मैं तुम मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जब तक गेहूँ का दाना भूमि पर पड़कर मर नहीं जाता, वह अकेला रहता है, परंतु जब मर जाता है तो बहुत फल लाता है। जो अपने प्राण को प्रिय जानता है वह उसे खो देता है, और जो इस जगत में अपने प्राण को अप्रिय जानता है वह अनंत जीवन के लिए उसकी रक्षा करेगा। यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहाँ मैं हूँ वहाँ मेरा सेवक भी होगा। यदि कोई मेरी सेवा करे तो पिता उसका आदर करेगा।
हाँ जी, तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह यहाँ पर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लेसन, बहुत ही महत्वपूर्ण लेसन हमें सीखने को दे रहा है। क्या क्या बात है यहाँ पे हम देखते हैं। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जब तक गेहूँ का दाना भूमि में पड़कर मर नहीं जाता तब तक अकेला रहता है, परंतु जब मर जाता है तो बहुत फल लाता है। अब इस आयत को हम हमने पढ़ा, यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह क्या चीज़ को बोल रहा है? प्रभु बोलता है कि हम सब हम सब ना एक गेहूँ के किसके समान है? दाने के समान है। यहाँ पर प्रभु अपनी मृत्यु के बारे में भी संकेत दे रहा है, साथ ही साथ अपनी कलीसिया को भी संदेश दे रहा है कि हर एक विश्वासी किसके समान है? गेहूँ के दाने के समान। अब उसने गेहूँ का दाना कब कब गेहूँ के दाने का फायदा होता है? जब वो गिरकर क्या होता है? भूमि में मरता है, तब जाके क्या होता है?
बहुत फल लेकर आता है। यहाँ पर मैं आपको कुछ बातें यहाँ पर हम लोग सीखेंगे, क्या-क्या बातें हम लोग यहाँ पर देखते हैं। आपको मालूम है जब दाना, अ, जब अकेला होता है ना, तो जब उसको आप ज़मीन पे छोड़ेंगे तो अगर दाना आप अपने आप से कुछ बोल सके तो क्या बोलेगा? देखो मुझे किधर छोड़ दिया, इतना अगर मौसम ठंडा है, है ना, मौसम बेकार है, देखो मुझे कहाँ पर ज़मीन में पड़ने के लिए, मरने के लिए, लोगों के द्वारा पैरों से रोंदे जाने के लिए मुझे ऐसे ही क्या कर दिया, छोड़ दिया। दाना बहुत कुछ अगर बोल सके तो अपना दुख बता सकता है, लेकिन प्रभु यीशु मसीह बोलता है जब तक ये मरेगा नहीं तब तक क्या नहीं आएगा, तब तक फल नहीं आएगा। इससे हमें क्या बात समझना, समझ में समझना है। कलीसिया का अगर आप इतिहास देखेंगे ना, तो एक बात बहुत ही प्रसिद्ध कहावत है कलीसिया के बारे में बोलते हैं, कलीसिया कैसे बनी? शहीदों के खून कलीसिया के बीज थे जिसके द्वारा कलीसिया क्या हुई है, बनी है। यानी कलीसिया का, कलीसिया तर, कलीसिया प्रभु की कलीसिया बढ़ने के पीछे का रहस्य क्या है? बहुतों ने अपने, अपनी जान क्या करी है, दी है, ताकि परमेश्वर की कलीसिया आगे क्या होती जाए, बढ़ते जाए। बहुतों ने अपनी जान दी है ना। अगर हर कोई, अगर मान लीजिए आज हमारे पास हिंदी में बाइबल है, है ना, किसके द्वारा पहुंचा मालूम है? विलियम कैरी, है ना। वो कहाँ एक अंग्रेज, इंग्लैंड में रहने वाला, अपने परिवार के बारे में अगर अपने बारे में सोचता तो आज हम में से कोई भी क्या नहीं होता, हम में से कोई भी विश्वासी नहीं होता। हमारे पास कभी क्या नहीं होना था, परमेश्वर का वचन नहीं होना था। वहाँ का एक व्यक्ति इंडिया में आकर, है ना, यहाँ पर फैक्ट्री में काम कर कर, मजदूरी कर कर, हमारी भाषाएं सीखकर, हमारी भाषा में उसने क्या दिया, बाइबल लिख कर दिया। ऐसे करते वक्त उसके बच्चे मर गए, उसकी पत्नी मर गई पागल होकर, क्या क्या नहीं, उस लास्ट में उसकी भी मौत कहाँ पर हुई, यहीं पर हुई। कहने का मतलब अगर वो व्यक्ति अपने बारे में ही सोचता तो हम तक क्या नहीं पहुंचता। ऐसी यहां पर लिखा है गेहूं का दाना जब तक मरेगा नहीं तब तक क्या नहीं होगा, फलवंत नहीं होगा। अगर हम अपने बारे में सोचते रहेंगे कि हाँ मेरी इच्छाएं पूरी हो जाएं, वचन क्या बोलता है, हम कभी भी किसी के लिए क्या नहीं बनेंगे, आशीष का कारण नहीं बनेंगे। आपको मालूम है अगर हमने सच में परमेश्वर के लिए इस्तेमाल होना है, अगर, अगर मैं चाहता हूं कि परमेश्वर मुझे इस्तेमाल करे, बोलते हैं ना परमेश्वर, मैं, मेरा जीवन किसके लिए इस्तेमाल हो, परमेश्वर के लिए इस्तेमाल हो। अगर परमेश्वर ने सचमुच मुझे इस्तेमाल करना है तो शर्त क्या है, मुझे अपनी इच्छाओं के लिए अपनी योजना के लिए, अपनी अभिलाषाओं के लिए क्या करना होगा? मरना पड़ेगा कि प्रभु मेरे जीवन में मेरी कोई मर्जी, मेरी कोई इच्छा क्या ना हो। आपको में तभी कौन इस्तेमाल करेगा? तभी परमेश्वर इस्तेमाल करेगा। इसलिए मेरे हाथ में है कि मैं क्या चाहता हूं। मैं गेहूं का दाना बनकर जिंदगी भर रहना चाहता हूं तो मैं किसी के लिए आशीष का कारण नहीं बनूंगा। हाँ, लेकिन मैं अकेला रहूंगा। कुछ समझ में आ रहा है? अगर मैंने आशीष का कारण बनना है, वचन क्या बोलता है? तूने क्या होना है? भूमि में पड़कर मरना है, है ना। इसके लिए हम आगे जब वचन में हम जब देखते हैं तो जो व्यक्ति सच में अपनी इच्छा इच्छाओं के लिए मरता है, अपनी योजना के लिए, मैं बार बार बोलूँगा, अपनी इच्छाओं के लिए जो मरता है, जो बोलता है मेरी कोई मर्जी नहीं हो, वही सच में क्या कौन बनता है? परमेश्वर के बर्तन या परमेश्वर के दास। केवल कौन बनता है? जो अपनी इच्छा के लिए क्या होगा? मरेगा, है ना। दूसरा बात यहां पर आपको में प्रभु यीशु मसीह यहां पर क्या बोलता है? जो अपने प्राण को प्रिय जानता है वो उसे क्या कर देता है? खो देता है। और जो इस जगत में अपने प्राण को अप्रिय जानता है वो अनंत जीवन के लिए उसकी क्या करेगा? रक्षा करेगा। तो यहां पे बात आता है, क्या मैं अपने जिंदगी को, क्या मैं अपने आप से इतना प्यार करता हूं? पहला बात, अगर परमेश्वर ने मुझे इस्तेमाल करना है तो मुझे अपनी इच्छाएं छोड़नी पड़ेंगी। हाँ, अगर मैं बोलता हूँ नहीं, मुझे अपनी इच्छाएं नहीं छोड़नी है, मुझे अपनी मर्जी के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार हर एक काम करना है, तो परमेश्वर तो इस्तेमाल नहीं करेगा। दूसरा बात हम क्या चीज़ देखते हैं? प्रभु बोलता है जो अपना प्राण बचाने की सोचता रहता है, जो सिर्फ अपने बारे में ही सोचता है, है ना, उनके बारे में आपको में दो दो वजह से एक व्यक्ति अपने प्राण से बहुत प्यार करता है। पहला कि वो अपने स्वार्थ को, अपनी इच्छा को क्या कर सके, पूरा कर सके, इसलिए वो अपना प्राण बचाना चाहता है। दूसरा वचन, दूसरा जब हम सीखते हैं क्या चीज़ मालूम चलता है, उसे चिंता होती है। हाँ, मेरे, मैं, मैं अगर आ, अपना सब कुछ छोड़ दूंगा तो मेरा क्या होगा? तो अपने आगे की दस बातों की चिंता, उसे सुरक्षा चाहिए। जब प्रभु यीशु मसीह ने चेलों को बुलाया, उन्होंने क्या किया था? अपना सब कुछ छोड़कर किसके पीछे हो लिए? अगर आज मैं अगर आज सोचो, आज प्रभु यीशु होता और हमें बोलता, हाँ, कि आप अपना सब कुछ छोड़कर क्या कर लो, मेरे पीछे आ जाओ। सिंपल सा सवाल, क्या मैं आऊँगा?
या मैं बोलूँगा प्रभु आप एक ना प्रार्थना भवन बना लो, वहाँ पे आप क्लास ले लिया करना, मैं आ जाया करूँगा। प्रभु बोले नहीं नहीं, तो अपना सब कुछ छोड़ कर क्या आ जा, मेरे पीछे आ जा। तो हम क्या बोल सकते हैं, प्रभु एक काम करो, मैं बेच कर आ जाता हूँ, पैसे तो मेरे पास ही रहेंगे, है ना। हम क्या क्या सोच सकते हैं। प्रभु क्या बोलता है, जो अपना प्राण क्या करता है, उस आयत को मैं दोबारा से पढ़ता हूँ, जो अपने प्राण को प्रिय जानता है वो उसे क्या कर देगा, वो उसे खो देगा। लेकिन जो इस जगत में, इस संसार में अपने प्राण को अप्रिय जानता है, वो अनंत जीवन के लिए उसे क्या करेगा, बचाएगा। आपको में प्रभु ने एक बार नहीं, दो बार नहीं, कितनी बार ये बात को बोला है कि जो अपने प्राण को बचाना चाहता है वो उसे क्या कर देगा, खो देगा। आपको में एक बार एक प्रभु के दास सेवा कर रहे थे, बहुत ही परिस्थितियां बहुत खराब थी, तो उनके दोस्तों ने, उनके जान पहचान वालों ने उनको बोला कि आप ना थोड़ा ज़्यादा अभी खतरा है, आप ज़्यादा मत करो। तो उन्होंने मालूम है क्या बोला, जंक लगने से अच्छा है जल जाना। अगर मैं प्रभु की इच्छा के अनुसार नहीं चलूँगा, मुझ में क्या लग जाएगा, मुझ में जंक लग जाएगा। कोई चीज जंक लग के सड़ने से अच्छा है उसका सही से क्या हो जाए, इस्तेमाल हो जाए। प्रभु ने एक जीवन मुझे दिया है, क्या मैं इसे जंक लग के सड़ाना चाहता हूं, या जो एक जीवन प्रभु ने दिया मैं पूरा का पूरा प्रभु तेरी महिमा के लिए इसे मैं क्या करना चाहता हूं, बिताना चाहता हूं, है ना। आपको में एक बहन थी, योआन करके उनका नाम था, आर्क जगह से थी। तो उनके बहुत दुश्मन हो गए, वो भी प्रभु के लिए जी रही थी, सेवा कर रहे थे, बहुत दुश्मन उनके हो गए थे। तो उनसे पूछा, आ, उनको बोला कि देखो आप, आपके बहुत दुश्मन हो गए, तो आपके पास आ, अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। तो उस बहन को जब मालूम चला कि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, मालूम है उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्रभु से बोला, प्रभु मेरे को नहीं लगता मेरे पास एक साल से ज़्यादा टाइम है, मेरे पास बस कितना टाइम ही बचा है, बस यही साल बचा है। आपसे प्रार्थना है जितना इसको इस्तेमाल कर सकते हो मेरे जीवन को, उतना क्या कर लो। मेरे पास कितना टाइम ही बचा है, एक ही साल बचा है। मैं इस एक साल को बर्बाद नहीं करना चाहता, आप जितना इसको इस्तेमाल करना चाहते हो कर लो। आज हम एक एक अपने बारे में देखें, हम सब प्रार्थना में आते हैं, है ना, संगति करते हैं। क्या मैं अपने बारे में ही सोचता रहता हूँ कि मैंने आगे क्या करना है, मैंने, मेरा क्या प्लान है, मेरा क्या ये है, या मेरे अंदर की तमन्ना ये रहती है प्रभु आपने ये जीवन मुझे दिया, मुझे आपकी महिमा के लिए क्या करना है, इसे खर्च करना है। मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आप स्वर्ग में जाएंगे आपको उस दिन दिखेगा कितने लोग थे, कितने लोग जो सचमुच जिन्होंने अपना, अपना जीवन किसके लिए समर्पित किया। और आपको ये तक मालूम चलेगा कि जिन्हें हमारे मुकाबले कुछ भी वचन नहीं मालूम था, जितना हमें प्रभु ने क्या करने को दिया, हमारे मुकाबले जिनको कुछ भी वचन जानने को नहीं मिला, उन लोगों ने अपना जीवन प्रभु के लिए कैसे बिताया। और वहीं जब हमें इतना प्रभु ने वचन सीखने को दिया, क्या मैं अपना जीवन अपनी इच्छाओं के लिए बिता रहा हूं, या मैं ये समर्पण करता हूं प्रभु मेरे जीवन में जंक लगने से अच्छा ये तेरी महिमा के लिए क्या हो जाए, ये खर्च हो जाए। प्रभु मुझे नहीं मालूम मेरे पास कितना टाइम बचा है, लेकिन जितना बचा है, जितना आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं प्रभु आप अपनी महिमा के लिए क्या करो, मुझे इस्तेमाल करो। देखो यहाँ पे सारी बात आपको मैं वचन में बहुत बार ये बात बोला, अगर प्रभु परमेश्वर का वचन एक बार से ज़्यादा अगर बार बार उस बात को बोलता है ना, तो मैं आपको बोलूँगा इसे सीरियसली लेना। हम देखिए कुछ वचन हम पढ़ सकते हैं। मरकुस आठ का पैंतीस पढ़ लीजिए। मरकुस आठ का पैंतीस।
क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वह उसे खोएगा, पर जो कोई मेरे और सुसमाचार के लिए अपना प्राण खोएगा वह उसे पाएगा, वह उसे बचाएगा।
हाँ जी, यहाँ पे हमने देखा ना, जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे क्या करेगा, वो उसे खो देगा। यानी प्राण बचाना क्या मतलब क्या है? अगर मैं सिर्फ अपने लिए जी रहा हूं, प्र-, वचन प्रभु क्या बोलता है, तू अपने प्राण को क्या कर देगा, खो देगा। लेकिन जो कोई मेरे और सुसमाचार के लिए अपने प्राण खोएगा वो उसे क्या करेगा, बचाएगा। एक और आयत हम पढ़ लेते हैं, मत्ती सोलह का पच्चीस,
क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वह उसे खोएगा, और जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा वह उसे पाएगा।
लूका नौ का चौबीस पढ़ लीजिए।
क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहेगा वह उसे खोएगा, परंतु जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा वही उसे बचाएगा।
हाँ जी, उसके बाद मत्ती दस का उनतालीस पढ़ लीजिए,
जो अपने प्राण बचाता है वह उसे खोएगा, और जो मेरे कारण अपना प्राण खोता है वह उसे पाएगा।
लूका सत्रह का तैंतीस पढ़ लीजिए।
जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वह उसे खोएगा, और जो कोई उसे जो कोई उसे खोए वह उसे जीवित रखेगा।
हाँ, यहाँ पर हमने देखा कितनी जगह में वचन क्या बोलता है, अपना प्राण बचाए। जो सिर्फ अपने लिए जीने के लिए सोचता है वो अपने जीवन को क्या कर देगा? खो देगा। लेकिन जो प्रभु के लिए अपने जीवन को समर्पित करता है, वचन क्या बोलता है, वो उसे क्या करेगा? बचाएगा, है ना। तो यहाँ पर हमने क्या बात देखा, आपको मालूम है बहुत सारे लोग बिजनेसमैन की तरह जीवन बिताते हैं, बिजनेसमैन व्यापारी की तरह, कि मेरा अपने बारे में कि मैं कितना पैसा बना सकता हूँ या मेरा कितना फ़ायदा हो सकता है। लेकिन वचन हमें क्या चीज़ बोलता है, जो प्रभु के लिए जीवन बिता रहा, जो दुनिया की सोच की तरह नहीं, जो प्रभु के लिए अपने जीवन को खर्च कर रहा है, प्रभु क्या बोलता है, वो अपने जीवन को क्या करेगा? बचाएगा, है ना। अब वापस हम लोग यूहन्ना उस बारहवें अध्याय में हम आ जाते हैं। इसलिए यहाँ पे लिखा है, वचन हमें क्या बोलता है, यदि कोई मेरी सेवा करे और मेरे पीछे हो ले, यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहाँ मैं हूँ वहाँ मेरा सेवक भी होगा। यदि कोई मेरी सेवा करे तो पिता उसका क्या करेगा? आप कल में प्रभु यीशु मसीह ने अपने पीछे जब आ, लोगों को वचन आ, हमें आ, सुसमाचार दिया, हमें परमेश्वर का वचन दिया, उसका मेन उद्देश्य क्या ये नहीं है कि हम प्रभु के पीछे तो आएँ लेकिन हम अपने लिए जिए। अगर आप ध्यान से देखेंगे, बड़ी भीड़ तो आती थी वचन सुनने के लिए, लेकिन बाद में चली भी जाती थी। लेकिन कौन थे जो हमेशा यीशु के साथ रहते थे? वो प्रभु यीशु के चेले थे, है ना। प्रभु ने आपको मालूम है मत्ती अट्ठाईस का अठारह से बीस में क्या बोला? जाओ सब जातियों के लोगों को मेरा क्या बनाओ? मेरा चेला। चेला कौन? जो हमेशा मेरे साथ रहता है।
जो हमेशा मेरे साथ रहता है, जो मेरे लिए अपना प्राण क्या करेगा? दे देगा। चेला कौन है? जो मेरी सेवा करेगा। अगर उस संदर्भ से अगर आप देखेंगे तो मैं कौन सी कैटेगरी में आता हूं? क्या मैं प्रभु का चेला हूं या मैं वो भीड़ हूं जो सिर्फ वचन सुनने आती थी और बाद में चली जाती थी? प्रभु प्रभु ने ये नहीं बोला जाओ सब जातियों में से मेरे लिए भीड़ इकट्ठी करो ताकि मेरा भवन किससे भर जाए? किससे भर जाए? भीड़ से भर जाए। प्रभु का वचन क्या बोलता है? जाओ सब जातियों के लोगों को मेरा चेला बनाओ। चेला कौन? जो मेरे लिए अपना प्राण देने को भी क्या रहेगा, जो मेरे लिए जीवन बिताएगा, जो मेरी सेवा करेगा। अगर हम इस संदर्भ में देखें तो हर एक प्रभु का चेला प्रभु ने क्यों चुना? ताकि वो प्रभु की क्या करे? प्रभु की सेवा करे, प्रभु के लिए अपना जीवन खर्च करे। लेकिन प्रभु क्या बोलता है? जो अपना प्राण बचाने के लिए, जो अपने लिए जीने की कोशिश करेगा, वो अपने जीवन को क्या कर डालेगा? क्या कर डालेगा? अपने जीवन को बर्बाद कर डालेगा, खो देगा। लेकिन जो मेरे लिए और मेरे सुसमाचार के लिए जो अपने जीवन को दाव पर लगाएगा, प्रभु क्या बोलता है? उस वो क्या अपने जीवन को बर्बाद नहीं, वो अपने जीवन को क्या कर लेगा? पाएगा, वो बचा लेगा, है ना। तो यहां पर आगे हम देखते हैं बहुत सारी बातें इसमें, लेकिन हम कुछ कुछ बातें देखते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। आगे 27 में हम जब पढ़ते हैं, यहां पे लिखा है, अब मेरा जीव व्याकुल है, इसलिए अब मैं क्या कहूं? हे पिता, मुझे इस घड़ी से बचा नहीं, क्योंकि मैं इसी कारण इस घड़ी को पहुंचा हूं। हे पिता, अपने नाम की महिमा कर। आपको मालूम है, जब प्रभु यीशु मसीह बोलते हुए आ रहा है तो प्रभु को मालूम है, क्या चीज मालूम है? महिमा कैसे होगा? जब मैं क्रूस पर क्या दूंगा? जान दूंगा। आपको मालूम है, प्रभु वो नहीं, प्रभु वो बातें नहीं कर रहा जो वो खुद नहीं करेगा। प्रभु खुद पिता की इच्छा को पूरा करने के लिए, पिता की सेवा पूरा करने के लिए अपना क्या देने जा रहा है? जान देने जा रहा है। तो एक इंसान के आ, सोच के हिसाब से आप देखें, एक 33 साल का नौजवान, यहां पर मन व्याकुल है, अंदर एक संघर्ष है ना, अंदर एक क्या है, एक मनुष्य होने के नाते एक क्या है, कौन जवान में, जवानी में मरने की इच्छा रखेगा? लेकिन आपको मालूम है, ये प्रभु यीशु मसीह ये नहीं बोल रहा कि हाय मैं क्या करूं।
जब सामने क्रूस है, प्रभु ये नहीं बोल रहा कि मैं क्या करूँ, क्या बोल रहा है? अब मैं क्या कहूँ। क्या बोल रहा है? मुझे इस घड़ी से बचा प्रभु, मुझे इस क्रूस से बचा ले प्रभु, मुझे इस समस्या से बचा ले, इस दुख से मुझे बचा ले। बल्कि क्या बोलता है? नहीं, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, बल्कि क्या बोलूँगा? हे पिता, अपने नाम की क्या कर। आप कल में जब हमारे जीवन में दुख, मुसीबत, समस्याएँ आती हैं, दो प्रार्थना है जो हम कर सकते हैं। आमतौर पर जिन्हें वचन ज़्यादा जो नहीं सीखते हैं वो क्या है, कोई बीमारी आ गई, कोई समस्या आ गई, तो क्या बोलते हैं? हे पिता मुझे, मुझे बचा, है ना। वो क्या प्रार्थना करवाते हैं? आप प्रार्थना करो कि प्रभु मुझे इससे क्या कर ले, बचा ले। प्रभु क्या बोलता है? ना ना, मैं ऐसी प्रार्थना नहीं करूँगा कि मुझे बचा। मैं क्या प्रार्थना करूँगा? हे पिता अपने नाम की क्या कर, महिमा कर। आप कल में जो प्रभु के पीछे उस समर्पण के साथ चलता है, जीवन में चाहे कोई भी बात आए, वो ये नहीं बोलता प्रभु मुझे इसमें से बचा। वो क्या बोलता है? प्रभु इन सब घटनाओं के द्वारा प्रभु तेरे नाम की क्या होनी है, महिमा होनी है ना, तेरे नाम की महिमा होनी है। आप कल में ऐसे करने से क्या हुआ? तब जो लोग खड़े हुए सुन रहे थे, या उससे पहले हम पढ़ते हैं, जब प्रभु ने बोला अपने नाम की महिमा कर, तब ये आकाशवाणी हुई, मैंने उसकी महिमा की है और फिर भी करूँगा। अगर इस बात को देखेंगे, जब प्रभु ने बोला, प्रभु यीशु ने बोला पिता अपनी महिमा कर, तब क्या हो रही है? आकाशवाणी। आकाशवाणी पहले कब हुई थी? वचन में आप देखेंगे बपतिस्मा लेते समय हुई है, पहाड़ में रूपांतरण पर्वत के समय में हुई है, यहाँ पर हम देख रहे हैं। तो कई जगह में हम देखते हैं आकाशवाणी हो रही है, स्वर्ग क्या कर रहा है? बोल रहा है। आपको मालूम है स्वर्ग कब बोलता है, किसके लिए बोलता है? परमेश्वर उन्हीं से बोलता है जो परमेश्वर की इच्छा के लिए उतना क्या रखते हैं, समर्पण रखते हैं। आपको मालूम है यहाँ पर आकाशवाणी क्यों हो रही है? आकाशवाणी प्रभु यीशु मसीह की किस प्रार्थना के कारण? प्रभु यीशु मसीह ये नहीं बोल रहा पिता मुझे बचा ले। अगर पिता मुझे बचा ले तो आकाशवाणी नहीं होगी। आकाशवाणी हो क्यों रही है? ये बचाने की नहीं, क्या चीज की प्रार्थना कर रहा है? पिता तू इस बात के द्वारा अपनी क्या कर, महिमा कर। उसी प्रकार आपको में हमारे जीवन में जब ये समर्पण रहता है, प्रभु जीवन के द्वारा आपकी महिमा होनी, मेरी मर्जी नहीं आपकी मर्जी पूरी होनी है, आपको में तब कौन बात करता है? तब परमेश्वर बात करता है। क्यों? ये वो व्यक्ति है जो अपनी मर्जी नहीं चाहता, मेरी मर्जी चाहता है।
उसी से प्रभु क्या करता है? बात करता। और आकाशवाणी होते वक्त आपको में क्या देख, यहाँ पर आप देखेंगे, जो लोग वहाँ पे खड़े हुए सुन रहे थे उन्हें भी सुनाई दे रहा था। उन्होंने कहा बादल गरज रहा है। तो दूसरों ने कहा कोई स्वर्गदूत उससे क्या किया है, बोला है। तब यीशु ने कहा ये शब्द मेरे लिए नहीं परंतु तुम्हारे लिए। यानी प्रभु बोलता है बेशक तुम्हें सारी बात समझ में नहीं आए, लेकिन जो तुमने आवाज सुना वो क्या बात की गारंटी देता है, मैं जिससे बात करता हूं मैं हमेशा उस परमेश्वर के साथ क्या रहता हूं, कनेक्शन में रहता हूं। कम से कम ये देखकर मेरी क्या करो, मुझ पर विश्वास करो। कम से कम। यहूदी लोगों का मन इतना कठोर हो गया, कितना भी चमत्कार देखें इनके जीवन में कोई भी क्या नहीं था, बदलाव नहीं आ रहा था। यहां पर आपको मैं आगे हम पढ़ते हैं, प्रभु यीशु बोलता है अब इस संसार का न्याय होता है, अब इस संसार का सरदार निकाल दिया जाएगा, और मैं यदि पृथ्वी पर से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा तो सबको अपने पास खींचूंगा। आपको मैं प्रभु यीशु मसीह अपनी मौत के बारे में बोल रहा है कि मैं जब कहां पे चढ़ाया जाऊंगा, ऊंचे पर, यानी मैं जब क्रूस पर चढ़ाऊंगा सबको खींचूंगा। बोलने का मतलब क्या है? सबको अपनी ओर आकर्षित करूंगा। कैसे? देखो परमेश्वर ने तुमसे कितना क्या किया है, प्रेम किया। मैं जबरदस्ती नहीं, आपको मैं दुनिया के जितने भी बड़े से बड़े शासक आए उन्होंने अपने ताकत के दम पर राज्य किया और समय के साथ साथ उनका राज्य भी क्या हो गया, समाप्त हो गया। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ताकत के दम पर नहीं, किसके दम पर? वो क्रूस के प्रेम की सामर्थ के द्वारा। प्रभु क्या बोलता है, जब मैं उस क्रूस पर चढ़ाया जाऊंगा मैं हर एक को अपनी ओर क्या करूंगा, खींचूंगा। और यहां पर क्या लिखा है, ऐसा कहकर उसने यह प्रकट कर दिया कि वो कैसी मृत्यु से मरेगा। इस पर लोगों ने उससे कहा, हमने व्यवस्था की ये बात सुनी है कि मसीह सर्वदा रहेगा, फिर तू क्यों कहता है कि मनुष्य के पुत्र को ऊंचे पर चढ़ाया जाना अवश्य है? यहूदी लोगों को समझ में आ गया, ये ऊंचे पर चढ़ाए जाने का मतलब क्या बोल रहा है, क्रूस पर चढ़ने की बात बोल रहा है। तो हमने पुराने नियम में पढ़ा है, कितने भविष्यवाणियों में हम बार बार क्या पढ़ते हैं, मसीह का राज्य अनंत काल का राज्य है। तो बोलते हमने मसीह के बारे में तो ऐसा सुना नहीं कि वो क्या करेगा क्रूस पर। उन्होंने कुछ बातों को देखा पुराने नियम का और कुछ बातों को नहीं देखा। कौन सी बातों को? कि मसीहा कैसे दुख उठाएगा, मसीहा कैसे जान देगा, वो बातें उन्होंने देखा नहीं।
इसलिए प्रभु यीशु मसीह क्या बोलता है? यीशु ने उनसे कहा, ज्योति अब थोड़ी देर तक तुम्हारे बीच में है, जब तक ज्योति तुम्हारे साथ है तब तक चले चलो, ऐसा ना हो कि अंधकार तुम्हें आ घेरे। जो अंधकार में चलता है वो नहीं जानता कि किधर जाता है। अब जब तक ज्योति तुम्हारे साथ है, ज्योति पर विश्वास करो ताकि ज्योति की संतान बनो। एक आपको में ये पूरा घटना आखिरी बात प्रभु एक चेतावनी भी दे रहा है और एक वादा भी कर रहा है। आखिरी बात, इसके बाद प्रभु यीशु मसीह अपने आप को लोगों से छिपा लेता है। क्यों? अब अंतिम समय आ गया, सेवा का काम पूरा हो गया, सेवा का काम पूरा हो गया। आखिरी चेतावनी प्रभु यीशु मसीह यहूदियों को दे रहा है कि जब तक ज्योति है चले चलो, क्योंकि ज्योति कितने समय के लिए है? थोड़े समय के लिए। विश्वास कर लोगे तो जीवन बदल जाएगा, नहीं तो तुम अनंत काल के लिए क्या करोगे? पछताओगे। आपको मैं आज भी जब एक अनुग्रह का समय है जहां परमेश्वर हमें वचन सीखने का क्या दे रहा है? मौका दे रहा है। आपको मैं प्रभु यीशु मसीह इतना परमेश्वर खुद होकर भी जब लोगों को वचन बता रहा है, सच्चाई बता रहा है, कितने लोग थे जिन्होंने अपने मन को क्या करके रखा? कठोर करके रखा। आज भी जब हम वचन सीखते हैं हम अपने मन को कठोर कर सकते हैं, लेकिन वही चेतावनी आज भी हमारे सामने क्या बोलता है? थोड़े समय के लिए अब ज्योति तुम्हारे साथ है। हमें नहीं मालूम प्रभु का आगमन कब हो जाएगा। वचन बोलता है वो दिन कैसे आएगा? चोर के समान आएगा, जब हम क्या भी नहीं कर रहे होंगे, सोच भी नहीं रहे होंगे। दुनिया की घटनाएं, दुनिया की तैयारी, ये सारी बातें हमें क्या बोलते हैं? हमें नहीं मालूम कब क्या हो जाए। लेकिन सारी बात ये है, क्या मैं अपने जीवन को जंक लगा लगा कर बर्बाद करना चाहता हूं अपनी इच्छाओं के लिए जीते हुए, या मैं ये बोलूं प्रभु जितना समय बचा है प्रभु तेरी महिमा के लिए खर्च करो। ध्यान रखना, प्रभु ने भीड़ को ये नहीं बोला जाते वक्त कि जाकर भीड़ को बुला के लाओ। क्या बोला? जाकर ज-, सब जातियों से लोग, लोगों को मेरा क्या बनाओ? मेरा चेला बनाओ। क्या मैं प्रभु का चेला हूं जो प्रभु की सेवा करने का समर्पण रखता है, प्रभु के लिए जीना चाहता है, प्रभु के लिए खर्च होना चाहता है, या मैं उस भीड़ में से हूं जो प्रभु का वचन सुनने आती थी, रोटी खाती थी और बाद में चले जाती थी? मैं कौन सी कैटेगरी में हूं? भीड़ अपने प्राण बचाती थी, उन्हें अपने लिए जीना होता था, लेकिन चेले कौन थे जिन्होंने अपना सब कुछ किसके लिए छोड़ दिया?
प्रभु के लिए छोड़ दिया। क्यों? प्रभु ने साफ साफ क्या बोला? जो अपने प्राण बचाएगा वो उसे क्या करेगा? खोएगा, है ना? जब तक गेहूं का दाना गिरकर मर नहीं जाता तब तक फलवंत नहीं होता। अगर मैंने प्रभु के लिए इस्तेमाल होना है तो शर्त क्या है? मैंने अपनी इच्छाओं के लिए क्या करना पड़ेगा? मरना पड़ेगा कि प्रभु मैंने अपने लिए नहीं जीना, प्रभु तेरी इच्छा मेरे जीवन के द्वारा क्या हो, पूरी हो। सारी बात है। आज जब हम ये सब सीख रहे हैं, क्या परमेश्वर मुझसे बात कर रहा है कि मैंने आगे करना क्या है, या मैं उस भीड़ के समान हूं जो सुनती तो बहुत कुछ थी लेकिन बाद में वापस लौट जाती थी। प्रभु भीड़ को लेने के लिए नहीं आ रहा, प्रभु किन के लिए आ रहा है? अपने उन चेलों को। प्रभु ने स्वर्ग का वादा आपको मालूम है किसको किया था? भीड़ को किया था, चेलों को किया था? चेलों को किया था। चेलों को बोला था मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे लिए जगह क्या करने गया हूं। ये चेले हैं जिनके लिए प्रभु जगह तैयार करने गया, ताकि जहां प्रभु रहे वहां वो भी रह सके। तो आज मैं कौन हूं और मैं किसके समान जी रहा हूं, वो हमने एक एक से अपने आप से क्या करना है, पूछना है। हम प्रार्थना करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। स्वर्गीय पिता प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं प्रभु, आखिरी सेवकाई के आखिरी संदेशों को प्रभु आपने हमें सीखने को दिया। आपने साफ साफ प्रकट कर कर दिया चेला कौन है, आपका जीवन कैसा था, क्या समर्पण है। क्रूस भी जब सामने है, भारी वेदना है, कितना भयंकर सजा है, पिता का क्रोध को सहना है, मन व्याकुल होने पर भी ये प्रार्थना नहीं कि पिता मुझे बचा ले, बल्कि ये कि पिता तेरी महिमा हो। जो अपने प्राण बचाता है वो उसे खोएगा, जो अपने प्राण को प्रिय जानता है उसे खो देगा। यदि आज मुझे अपनी जिंदगी प्यारी है, मुझे अपने लिए जीने का मन करता है, वचन बोलता है तू इसे बर्बाद कर देगा, लेकिन जो मेरा चेला बनकर मेरी सेवा करेगा जो जंक लगकर बर्बाद नहीं करेगा, जो प्रभु के लिए खर्च होगा। जितना समय प्रभु ने दिया, प्रभु तेरी महिमा, प्रभु तेरी इच्छा पूरी हो, वो समर्पण लेकर चलने वाला ही प्रभु का सच्चा चेला है। प्रभु हम एक एक को मदद और सहायता कर। आखिरी चेतावनी भी जो आपने दिया, हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। प्रभु आपकी इच्छा के अनुसार चलने के लिए हमें एक एक को आप सहायता करें। जो वचन हम सुन रहे हैं, सीख रहे हैं प्रभु, इसे मनन करने के लिए आप कृपा दें प्रभु। हम एक एक से बात कर पिता। धन्यवाद देते हैं प्रभु आज की संगति के लिए, सब बातों के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं। सरादर और महिमा केवल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं।